दोस्तों, आज के समय में लोगों को पथरी होने की समस्या बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है। पथरी की समस्या जब किसी को होती है तो उसे बहुत ज़्यादा दुख का सामना करना पड़ता है। इसके लिए एक टैबलेट बनाई गई है, उसका नाम है वृक्कदोषहर वटी। वृक्क का मतलब होता है किडनी, दोष का मतलब होता है किसी प्रकार की बीमारी और हर का मतलब होता है जो उसे ख़त्म कर दे, यानी कि जो किडनी की समस्याओं को ख़त्म कर दे उसे बोलेंगे वृक्कदोषहर। तो इसके लिए यह गोली बनाई गई है जो कि आपको किडनी से संबंधित सभी प्रकार की दिक्कतों में आराम देती है। आज मैं आपको vrikkdoshhar vati के बारे में बताऊंगा कि इसका इस्तेमाल किस तरह से करना चाहिए, कितनी मात्रा में करना चाहिए और कौन-कौन सी बीमारी को यह ठीक करने में मदद करती है। यह मुख्य रूप से दिव्य कंपनी या पतंजलि कंपनी के द्वारा बनाई जाती है। फिर भी आपको अगर किसी और कंपनी की यह मिलती है तो आप इसे खरीद सकते हैं और अपनी बीमारी को दूर कर सकते हैं। लगभग एक सीसी के अंदर 40 टैबलेट आती हैं। तो आज मैं आपको इसके बारे में संपूर्ण जानकारी देता हूं। सबसे पहले बात करते हैं इसके अंदर क्या-क्या मिला होता है। तो दोस्तों, इसमें जो भी पथरी की समस्या को दूर करने वाले इंग्रेडिएंट हैं उनको डाला गया है, जैसे कि इसके अंदर ढाक फूल, पित्त पापड़ा, पुनर्नवा मूल, पाषाण भेद, वरुण छाल, कुल्थी, अपामार्ग, काशनी, पीपर छाल, नीम की छाल, मकोई दाना, गोखरू दाना, अमलतास का गूदा, बला मूल, ऐसे करके इसमें बहुत सारी चीज़ों को मिलाया गया है और फिर इसे अच्छे प्रकार से संधान प्रक्रिया के द्वारा इसे बनाया गया है। इसकी एक प्रोसेस होती है, उसी प्रोसेस के द्वारा इसे बनाया जाता है। अब हम जानते हैं इसका कहाँ-कहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है। वृक्कदोषहर का सिंपल सा मतलब है जो कि आपको किसी भी प्रकार की किडनी से संबंधित दिक्कत को दूर करने में मदद करता है। यानी कि अगर आपको कोई भी किडनी का डिसऑर्डर हो जाए, किसी प्रकार की किडनी सूजने लग जाए या फिर आपको मूत्र अश्मरी की दिक्कत हो जाए, पथरी की समस्या हो जाए, तो इन सभी में यह काफ़ी ज़्यादा आराम देता है। इसके अलावा अगर कभी-कभार किडनी के अंदर बहुत ज़्यादा दिक्कत आ जाए, जैसे कि रीनल फेलियर हो जाना, जिसे किडनी फेलियर बोलते हैं, तो उसमें भी यह आराम दिलाता है। इसका एक बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। किसी भी डॉक्टर की देखरेख में ही आपको इसका इस्तेमाल करना चाहिए। इसका हालांकि कोई भी नुकसान तो नहीं है, लेकिन अगर आपको किडनी से संबंधित कोई भी दिक्कत है तो आप अपने डॉक्टर से एक बार पूछ लें, फिर आप इसका इस्तेमाल करें। जितने इसके फ़ायदे हैं, इसका बिल्कुल भी एक भी नुकसान नहीं है और आपको यह किडनी से संबंधित सभी प्रकार की दिक्कतों को दूर करने में मदद करता है। इसके अलावा आप हिमालय कंपनी का सिस्टोन टैबलेट या फिर सिस्टोन सिरप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी आपकी पथरी को बाहर निकालने में मदद करता है। अब हम आपको बताएंगे इसका सेवन जब आप करेंगे तो आपको कितनी मात्रा में करना चाहिए और कितनी उम्र तक के लोगों पर इसका इस्तेमाल करना चाहिए। तो दोस्तों, जो छोटे बच्चे हैं उन पे आप इसका इस्तेमाल ना करें। जिनकी उम्र लगभग 15-16 साल से ऊपर है, अगर उनको पथरी की समस्या है तो आप इन पर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
आवश्यकता के अनुसार एक से दो गोली दिन में दो बार खाना खाने के बाद आप इसका इस्तेमाल करें। हो सके तो वृक्कदोषहर क्वाथ भी लें, इससे भी आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। इसका सेवन हमेशा चिकित्सक के परामर्श के अनुसार ही करना उचित रहता है और यह आपको किडनी के संबंधित सभी प्रकार की दिक्कतों को दूर करता है। पथरी की समस्या में भी काफ़ी ज़्यादा आराम दिलाता है। आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको यह वीडियो थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार। यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।